मेरे हाथ में कलम थी और सामने दिश्व का बांचत्र मैं उसमें भूरने लगा महां दाशनिकों और लेटोकों के बंतियां जिसे मैं दासकों लेकिन मुझे दिखाई की पुरो शासकों दोरा ठीचि दे लगी रहे इस पार के इंसानी लिखों से उस पार के लगी माँचेतर की तमाम तेड़ी मेरे रेखाऊ को मिलाकर भी मैं भूर नहीं पाया एक आदमी का और चेखरा उखारे वाले रेखा मांजेतर की तमाम तेड़ मेरे रेखाओं को मिला कर भी मैं गोड नहीं पाया एक आदमी का चेजरा उभारने वाले रेखा मेरे गर्दन गलोग की तरह ही चुक गई और मैं रोने लगा तमाम सुने सुनाई करकों को तरकिनार करते हुए आज मैंने जाना गलोग की गर्दन इसुकी भी क्यों है